winter सीजन के भी अपने चैलेंज होते हैं जो हर होम मेकर को फेस करने पड़ते हैं। सबसे बड़ा चैलेंज होता है winter Wardrobe को Organize करना, क्योंकि winter के जो वूलन कपड़े होते हैं वो काफ़ी फ्लफी होते हैं और Wardrobe में बहुत ज़्यादा स्पेस भी लेते हैं। और winter के जो कपड़े होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा होते हैं, जिससे इन्हें संभालना थोड़ा सा मुश्किल काम होता है। तो आज मैं बताने वाली हूँ कि मैं winter सीजन में वूलन कपड़ों को Wardrobe में कैसे Organize करती हूँ कि ये Wardrobe में कम से कम स्पेस लेते हैं। नमस्ते फ्रेंड्स, मैं हूं Anjana. तो शुरू करते हैं आज की वीडियो को हम। इस प्रकार की जो फ्लफी जैकेट होती है, जब हम इसे Wardrobe में हैंग करते हैं तो ये काफ़ी स्पेस लेती है। इसकी जो फ्लफी स्लीव्स होती हैं वो Wardrobe में फैली फैली सी दिखती है और Wardrobe बिल्कुल भी Organize नहीं रहती। तो इसके लिए हमने क्या करना है, सबसे पहले इसकी जो स्लीव्स है इसे उल्टा करना है। इन स्लीव्स की वजह से Wardrobe भरा भरा लगता है और ये काफ़ी फैली रहती है, जिससे Wardrobe वेल Organize नहीं रह पाती। तो इसकी दोनों स्लीव्स को हमने उल्टा कर लेना है और इन दोनों स्लीव्स को उल्टा करने के बाद इस प्रकार से जैकेट के अंदर की ओर फोल्ड करेंगे। अब लगाएंगे हैंगर और हैंगर लगाकर जिप बंद करेंगे। इससे Wardrobe में ये कम स्पेस लेगी और Wardrobe भी वेल Organize दिखेगी।
It's not a game. It's a
और इस प्रकार के जो woolen श्रग होते हैं ये भी Wardrobe में बहुत ज़्यादा स्पेस लेते हैं, क्योंकि ये लॉन्ग भी होते हैं और काफ़ी फैले रहते हैं। यदि हमें Wardrobe वेल Organize चाहिए तो इसे हैंग करने से पहले सबसे पहले इसकी जो स्लीव्स है इन्हें उल्टा करेंगे। उल्टा करने के बाद इन स्लीव्स को अंदर की ओर फोल्ड कर लेंगे, क्योंकि इनकी जो स्लीव्स होती हैं वो काफ़ी Wardrobe में फैली रहती हैं और जिससे Wardrobe Organize नहीं रह पाती। तो श्रग की दोनों स्लीव्स को इस प्रकार से उल्टा करेंगे और अंदर की ओर इसे फोल्ड कर लेंगे। इसकी कॉलर को भी सेट करेंगे। कॉलर को सेट करते हुए हैंगर डालेंगे और सामने की ओर सेफ्टी पिन से इसे सिक्योर करेंगे। अब इसे हम Wardrobe में हैंग करेंगे तो आप देखेंगे कि Wardrobe में ये बहुत कम स्पेस लेगी और Wardrobe भी भरा भरा नहीं दिखेगा और Wardrobe काफ़ी नीट एंड क्लीन दिखेगी।
It's not a game. It's a rage thing.
और इस प्रकार के जो ब्लेज़र होते हैं, इन्हें हैंग करने के लिए हमेशा हमें वाइट हैंगर का ही यूज़ करना चाहिए। इससे इनकी शेप ख़राब नहीं होगी। तो ब्लेज़र को भी हैंग करने से पहले इसकी स्लीव्स को अंदर करेंगे, लेकिन इसकी स्लीव को जब भी अंदर करें हमें बहुत ध्यान से करना है ताकि इसकी शेप ना बिगड़े। और स्लीव को उल्टा करने के बाद इसकी शेप को हमने सेट करना है। इसी प्रकार से दूसरी ओर की स्लीव्स को भी हम उल्टा करेंगे और इसे अंदर की ओर फोल्ड करेंगे और इसी प्रकार से दूसरी साइड की शेप को भी सेट करेंगे। अब इसमें हैंगर डालेंगे। हैंगर डालने के बाद इनके बटन बंद करेंगे। और अब जब भी इसे Wardrobe में हैंग करेंगे तो Wardrobe बहुत ही नीट एंड क्लीन दिखेगी। Wardrobe बिल्कुल भी भरी भरी नहीं दिखेगी और हमें काफ़ी सारे कपड़े रखने के लिए स्पेस भी मिलेगा। प्लीज़ एक बार चैनल को विजिट करें। घर को वेल ऑर्गेनाइज रखने के लिए इस चैनल पर आपको ढेर सारी वीडियो मिलेगी।
It's not a game. It's a rage thing.
और सेम प्रोसेस हमने इस प्रकार के स्वेटर के लिए करना है। Wardrobe में हैंग करने से पहले इसकी चैन को ओपन करना है। दोनों स्लीव्स को उल्टा करेंगे और अंदर की ओर फोल्ड करेंगे। इसकी कॉलर फैली फैली ना दिखे, इसके लिए कॉलर को भी अंदर की साइड फोल्ड करेंगे। अब इसमें हैंगर डालेंगे और इसकी जिप को बंद कर देंगे। अब जब भी इसे Wardrobe में हैंग करेंगे तो Wardrobe नीट एंड क्लीन दिखेगी।
It's not a game. It's a rage thing.
और इस प्रकार की जो कार्डिगन होती है, सेम प्रोसेस हमने इस प्रकार की कार्डिगन के लिए ही करना है। इसके बटन को ओपन करना है, इसकी स्लीव को उल्टा करते हुए अंदर की ओर फोल्ड करेंगे और हैंगर डालेंगे। हैंगर डालने के बाद इसके बटन बंद करेंगे।
It's not a game. It's a rage thing.
अब मैं इन सबको Wardrobe में हैंग करती हूँ और दिखाती हूँ कि ऐसा करने से Wardrobe कितनी नीट एंड क्लीन दिखती है। इससे Wardrobe में स्पेस भी काफ़ी मिलेगा और Wardrobe भरा भरा भी नहीं दिखेगा। और जो भी लॉन्ग कोट या श्रग है, उन्हें सबसे पहले हैंग करें, उसके बाद दूसरे कपड़े हैंग करें। इससे Wardrobe हमेशा नीट एंड क्लीन दिखेगी।
It's not a game. It's a rage.
और इस प्रकार की जो बास्केट होती है वो Wardrobe को Organize करने में काफ़ी हेल्प करती है। इस प्रकार की जो बास्केट होती है इसमें मैं अपनी सभी स्टोल रखती हूँ। मेरी जितनी भी फेवरेट स्टोल है मैं इस प्रकार से रोल करते हुए इस बास्केट में रखती हूँ। इसी प्रकार से दूसरी सभी स्टोल को भी मैं रोल करके ही बास्केट में रखती हूँ। इससे सभी स्टोल वेल Organize रहती है और सामने विजिबल रहती है। जब भी मुझे कोई स्टोल चाहिए होती है तो मैं ईज़िली निकाल पाती हूँ। जब भी मैं स्टोल निकालती हूँ तो दूसरी स्टोल बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं होती। इससे ये हमेशा वेल Organize रहती है। और जो लेगिंग्स होती हैं इन्हें हम इस प्रकार से फोल्ड कर सकते हैं। इस प्रकार से फोल्ड करने से ये कम स्पेस लेती है और इन्हें भी इस प्रकार से बास्केट में ही Organize करके रख सकते हैं। यदि हम इन्हें इस प्रकार से फोल्ड करते हैं तो ये कम स्पेस लेती हैं। ये बास्केट Wardrobe में एक ड्रॉर की जैसे काम करेगी। और हैंग करने वाले वूलन कपड़ों के नीचे हम इस प्रकार से इन बास्केट को रख सकते हैं। इससे इस स्पेस का भी यूज़ हो जाता है और Wardrobe भी वेल Organize रहती है। हमेशा Wardrobe नीट एंड क्लीन दिखती है। और जब हम नॉर्मल तरीके से Wardrobe में इन कपड़ों को हैंग करते हैं तो Wardrobe काफ़ी भरी भरी दिखती है और काफ़ी फैली फैली दिखती है। और यदि स्टोल को हम ऐसे रखेंगे तो एक स्टोल को हम जब भी निकालेंगे तो दूसरी स्टोल डिस्टर्ब होगी। बहुत बार ऐसा होता है कि एक सॉक्स हमें मिल जाती है तो दूसरी सॉक्स नहीं मिलती, तो हमेशा इन्हें इस प्रकार से फोल्ड करें। इससे ये हमेशा साथ में रहेगी और इधर-उधर गुम नहीं होगी। सॉक्स को फोल्ड करने के बहुत से मेथड होते हैं, तो इस प्रकार से भी हम इन्हें फोल्ड कर सकते हैं। या दोनों सॉक्स को लेकर हम इस प्रकार से नोट भी लगा सकते हैं। इससे दोनों सॉक्स हमेशा साथ में रहेगी। और इन सॉक्स और कैप जितनी भी होती है इन सबको मैं इस प्रकार से ड्रॉर में रखती हूँ। इससे हमेशा ये Organize भी रहती है और मुझे इधर-उधर इन्हें ढूंढना नहीं पड़ता और दोनों सॉक्स हमेशा साथ में रहती है। आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो मिलेंगे मेरी नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Okay friends, bye bye.